कि अपने चलिए चलिए फिर इसा इतने कॉम्पिटिशन को एक्स्प्लोर करते हैं यह कॉम्पिटिशन है इंटरनेशन इनोविशन कॉंक्लेव एक आई-ाई-ाई-सी ट्वंटी ट्वंटी वन जो कि ऑर्गेनाइज किया जा रहा है चतिसकर यूनिवर्स्टी के द्वारा यह कि कॉम्पिटिशन है क्या सबसे पहले हम यह जानते हैं देखिए इसमें प्राइज की बात करती हूं पहले में प्राइज फिरस्ट प्राइज है यह नेशन इंटरनेशनल विनर्स के लिए हैं वो थर्टीन हंड्रेड डॉलर होगे सेकेंड प्राइज होगा सिक्स्विफी students अपने ideas को learn to invent यानि सीखते भी हैं और उसे invent करना चाहते ह। और उसे explore करना चाहते हैं एक unique platform उने मिलेगा Students को जो अपने ideas को prototype और product creation के तूँ एकज़ोगीट करना चाह रहे हैं, यह जो competition है, यह students के लिए, researchers के लिए, professionals के लिए, यह सब के लिए है, तो इस competition में देखिए, थोड़ा सम जान लेते हैं कि कौन-कौन participate कर सकता है, यानि कि eligibility criteria क्या है, तो eligibility criteria की बात करें, तो इसमें student and faculty members from all streams, चाहिए वो arts का है, science का है, commerce, humanities, engineering, सब ही इसमें participate कर सकते हैं, faculty member भी है, student भी है, यानि कि professional, researchers, students, all, सब को ही participate कर सकता है, अब जानते हैं, इसमें थीम क्या है, देखिए, थीम इसको 5 themes में दी गई है, पहली है, इसको IOT, AI यानि artificial intelligence है, theme 2 agriculture है, theme 3 energy conservation है, और फिर waste management और फिर theme 5 productive development होगी, इसके बाद देखिए, हम बात करते हैं, इसके dates की, इसमें important dates क्या है, last date की बात करें, तो इसका submission जो होगा, आप कब तक इसको submit कर सकते हैं, अपने idea को, 5th August तक submit कर सकते हैं, फिर इसके बाद आपका जो screening and short listing होगा, वो 17th August तक complete हो जाएगा, फिर first round होगा, जो के presentation round होगा, फिर final round of post and project presentation, जो last round होगा, final round होगा, वो 3rd to 4th September 2021, complete हो जाएगा, अब आपको करना क्या, इसको अपना idea कैसे करना है, तिक इस idea करने के लिए, आपको 3 steps को follow करना पड़ेगा, step 1, सबसे पहले अपना idea, आप practical solution उपर दिये गए किसी भी topic में, आप पहले तो कोई एक problem लेंग जो कि आपकी community से related हो, society से related हो, या surrounding से related हो, उस problem को आप practical way में solution के साथ, उसे submit करेंगे, आपको इस problem को लेना है, और solution उसका देना होगा, practical way में prototype के form है, फिर आपको step 2 जो होगा, screening round होगा, जिसमें आपकी जो ideas है, उनको कितनी feasibility है, कितनी novelty है, और कितनी applicability है, वो सब आपका check किया जाएगा, screening round में, इसमें step 3 में जो आपका check किया जाएगा, presentation and prototype, यानि कि इसमें आपकी presentation होगी, prototype and business model जो भी होगा आपका, वो आपका देखा जाएगा, और वो आपका final round होगा, अब थोड़ी से और details जानते हैं, इसमें आप submit कैसे कर सकते हैं, register कैसे क सकते हैं, और इसमें आपको कुछ numbers दिये हैं, contact numbers, आप वहाँ से भी इसे contact कर सकते हैं, देखिए कहां से download कर सकते हैं, ब्राउजर को, पहले आपको मैं बता दू, आप कहां पर अगर आपको कोई query है, आपको कुछ पूछ ना है, तो नीचे बहुत सारी contact number है, email ID है, तो आप मुआपबर जाकर contact कर सकते हैं, देखिए कहां पर होंगे आपके, यह आपके chief guest होंगे, integration के लिए, यह आपकी mobile number है, यह email ID है, आप यहां से कोई भी query ले सकते हैं, put up कर सकते हैं, आप यहां देखिए आपका, जो होगा, यह आपका browser है, इसमें सारी आपकी themes दी गहीं हुए में who can participate, कौन participate कर सकता है, last date क्या है, यहां से आप सारी themes ले सकते हैं, themes में देखिए, अलग लग इसमें दी हुए है, आपकी internet of things, artificial intelligence, agriculture, energy conservation, waste management, water management, ruler development, covid-19, sustainable development, goal, health, product development, यह आपकिसी में एक theme को select कर सकते हैं, देखिए, मैं बार बार कह रही हूं, यह आपके contact number हैं, contact number का हैं, तो आप direct यहां से contact कर सकते हैं, यहां को register कैसे करेंगे, देखिए, register now पे click करेंगे, register now पे click करने के बाद एक form आपके सामने appear होगा, इसमें आप सारी details फिल कर सकते हैं, इसमें देखिए, आप student है, research scholar है, faculty, industry professional है, अधर से, आप select करेंगे, नीचे institution का name, आप select करेंगे, age, country, name of the team leader, contact number of team leader, email ID, इस तरह से सारी आप फिल करके, और इसे आप file को attach करेंगे, और फिर से यहां submit कर देंगे, तो इसकी last date आप फिर से देख लेना, इसकी last date क्या है, किस तरह से process होगा, इस अब आप अच्छे से एक बार देख कर और इसे submit कर सकते हैं, तो यह अच्छा आप एक contest है, conclave है, अपने ideas को explore करने का, एक platform आपको मिल रहा है, देखिए, आप direct यहां से भी registration कर सकते हैं, तो इस competition में आप जरूर participate करिए, तो उमीद मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, informative लगी होगी, तो इसे like करिए, share करिए, और मेरी channel को subscribe करें, thank you, thank you very much for watching this video तो